पिसान भाईयों को नमस्कार मेरा नाम है नितेश जैन और आप सबका स्वागत करता हूँ मैं अनाज के इस ओफिशल यूट्यूब चैनल पे दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको जानकारी देंगे श्रीराम कंपनी की फिप्रो दवाई के बारे में जियां दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से फिप्रो दवाई के बारे में इसकी तमाम तरह की उप्योगिता आपको बताएंगे कि कौन-कौन सी फसल में आप इस दवाई का उप्योग ले सकते हैं इसके टेक्निकल नाम के बारे में जानकारी देंगे और साथ ही साथ में इसकी क्या डोज, यानि कि इसकी कितनी मात्रा आपको कितने हेक्टर, कितने एकर जमीन में, किस तरीके से इसको फेकना है, किसके साथ मिलाकर फेकना है, पानी के साथ मिलाना है या नहीं मिलाना है, उन स सावधानिया आपको रखनी चाहिए उन सब के बारे में बताएंगे तो दोस्तों अगर अभी तक भी वीडियो को लाइक नहीं किया हो तो सबसे पहले वीडियो को लाइक कर लीजिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूले आए दोस्तों शुडवात करते हैं कि जो फिप्रो दवाई है इसका इस्तमाल आप मुख्य रूप से गेहूं, धान, गन्ना जैसी फसलों पर ही कर सकते हैं हर फसल में इसका इस्प्रे तो होगा ही नहीं ये केवल फिक्ती है तो इसलिए मैं इस्प्रे शब्द उप्योग में नहीं लूँगा इसको आपको हाथ से फेकना है अब मैं आपको बताता हूँ कि आपको इसको फेकना कैसे है पहले उससे पहले आपको इसका टेक्निकल नाम बता देता हूँ सबसे पहले बात इसका टेक्निकल नाम है फिप्रोनिल 0.3% GR यहां दोस्तो इसमें फिप्रोनिल टेक्निकल है जो की दर्शाता है कि इसकी डोज बहुत ज़्यादा माइने रखती है बहुत कम डोज में भी यह बहुत अच्छा काम करके देगा क्योंकि फिप्रोनिल टेक्निकल जो आता है वो बहुत स्ट्रॉंग होता है और दोस्तों अब इसके उप्योग या इसके डोज के बारे में बताओं तो 40-50 किलो यूरिया यूरिया का जो एक कट्टा आता है आपको वो ले सकते हैं आप रेत ले सकते हैं इतनी ही अगर यूरिया नहीं लेते हैं तो और NPK भी आप ले सकते हैं और इसके साथ में आपको 8 से 10 किलो ये फिप्रो मिलाना है और आप एक एकर जमीन में इसको mix करके एक एकर जमीन में हाथ से fake सकते हैं, हाथ से बुरक सकते हैं तो आपको दोस्तो इसका spray नहीं करना है, इसको आप यूरिया के साथ, इसको आप रेत के साथ या इसको आप NPK के साथ या दूसरा कोई liquid fertilizer के साथ में आप इसको मिलाकर और बुरक सकते हैं, इसका spray आपको नहीं करना है इस प्रेवाला जो फिप्रोनी लाता है, वो अलग आता है, वो अगले वीडियो में हम आपको जरूर उसकी जानकारी देंगे तो दोस्तों इस dose को आप एक बार फिर से गौर से देख लीजिए, बताई गई डोस के हिसाब से आपको कोई भी दवाई का इस्तेमाल करना है और अब हम इसकी महतुपून बातों की बारे में बताएं, तो दोस्तों, ये दवाई का सबसे बड़ा जो काम होता है, वो मैं बताओं आपको जो कोई भी कोई भी फसल है, उसकी अर्ली स्टेज में होता है जब वो फसल छोटी होती है जब वो फसल लगी हुई होती है जब उसकी जड़ों का विकास होना बहुत ज़्यादा जरूरी होता है उस तमें आप इसको डालते हैं तो उस पसल में तना छेदक जो रोग आता है वो नहीं आता है भूरा पहुत रोग का फुदका वो नहीं आत जितने भी कीट होते हैं जो जड़ को खाते हैं या तने को नीचे से खाते हैं जैसे स्टैम बॉरर, रूट बॉरर, उन सब को ये मारता है, चुहे साप तक को भी ये मारता है और ये पौदे को इतना जहरीला बना देता है कोई भी कीट, कोई भी माइट, कोई भी स्पाइडर, कोई भी तरह की लट, कोई भी तरह का मच्छर, पौधे के आसपास शुरुवाती अवस्था में 15-20 दिन तक नहीं आ पाता है और इसी वज़े से ये जड़ में जाकर काम करता है और जितनी अच्छी आपके खेत में नमी होगी, उतना ही अच्छा इसका बेहतर परिणाम देखने को मिलेगा, क्योंकि अगर नमी होगी, तो आपके खेत में ये दवाई अच्छे से घुल मिल जाएगी, और आपकी रेत के साथ, जमीन की रेत के साथ, ये दवाई का मिक्स्टर बहुत अच्छा हो जाएगा, जो की काफी फायदेमंद रहेगा माइट्स को और इन सभी तरह के कीटो को माणने के लिए, इसके इस्तमाल के बाद में खेत में नमी बनी रहनी चाहिए, मतलब अगर मैं धान के बात करूँ, तो आपने जैसे इसको बुर्का, जैसे आपने इसको फेका, यूरिया के साथ चाहे, रेत के साथ, चाहे, नपीके के साथ, उसके बाद में आपको धान में पानी छोड़ देना है, उससे ये होगा, कि वो जो जहर है, वो आपकी जो आपने धोरा बनाया हुआ है, जो आपने धान का पौध बनाया हुआ हुआ है, धान का जो एक एकड में है, जो भी आपने बन अच्छा रहता है, इसे मिट्टी के साथ, यूरिया के साथ, डी एपी के साथ, कैसे भी आप यूज़ कर सकते हैं, डी एपी के साथ में भी यूज़ कर सकते हैं, अगर शुरुवाती अवस्ता में आपने डी एपी नहीं डाला है, तब भी आप इसको डी एपी के साथ भी हिस्पा जो यह चावल में हमें देखने को मिलता है अधिकतर यह कीड़ा उसको के स्वाम और यह हो गया आपका होल मैगोट और गाल मिट्ज जियां दोस्तों इन कीडों के साथ साथ जो भी दूसरे कीड़े होते हैं माइट्स होते हैं स्पैडर होते हैं अफिड्स होते हैं त कीजों को इन इन कीडों को ये फिप्रों जो है ये अपने आसपास नहीं आने देता है उनको नश्ट कर देता है उनको मार देता है तो अब अगर हम सावधानियों की बात करें तो दोस्तों कोई भी दवाई हो आपको सावधानी रखना बेहस जरूरी है सबसे पहली बात तो क पाली पेट कभी भी खीत में नहीं जाना है हमेशा अच्छा खाना खाने में है आपको खेत में जाना चाहिए जब दी आप एसी fibro-जैसी द wiped दोफेकते हैं तो हात में दस्ताने ये मूँपे मांक हमेशा होना चाहिए दोस्तेधों वैसे आपको इसका इस्प्रे नहीं करना है अगर आप इस्प्रे करते हैं अन्य दवाई का तो आपको बहतर परिणाम के लिए नेपसेग इस्प्रे पंप और फ्लेट फेंड नॉजल का उपयोग करना है इस दवाई को आप जब भी इसका घोल बनाएंगे यूरिया डियेपी और इसके साथ में घोल मतलब मिक्शल इसका बनाएंगे तो वो आपको बताई गई डोस के इसाब से बनाना है और हवा से विपरीद दिशा में नहीं फेकना है दोस्तों जिस दिशा में हवा बह रही है उसी दिशा में आपको दवाई आपको ये फिपरो फेकना है ताकि आपके शरीर पर भी आकर ना लगे और दवाई का जो फ्लो है वो बिलकुल एक साथ जाए और दोस्तों सबसे बड़ी बात है कि ये जितने भी पैकेट्स और ये जो थेलि लेना है तो ये सावधानिया आपको ध्यान रखनी है चाहे आप फिपरो दवाई कर रहे हैं चाहे आप कोई दूसरी दवाई का इस्तवाल कर रहे हैं सावधानिया सब में आपको ध्यान रखनी है इसके अलावा मैं अगर बात करूं आने वाले वीडियो की तो आने वाला वीडियो हम बनाएंगे श्री राम की गोल्ड 17.8 दवाई के बारे में जिया दोस्तों गोल्ड 17.8 से आप समझ गए होंगे कि यह इमीडा क्लोरोपिड का वीडियो होने वाला है जो 17.8% SL formulation में आता है तो इस वीडियो के बारे में आपको जानकारी अगर लेनी है तो हमारे चैनल को सब्सक्रिब्शन जरूर कर लिजिये, नोटिफिकेशन का बैल आईकन जरूर दबा लीजिये और ये जानकारी अगर आपको फिप्रो दवाई के अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को जरूर लाइक कर लीजिए और नोटिफिकेशन का बटन दवाने के लिए हम इसलिए बोलते हैं ताकि आने वाले जो वीडियोज हैं उसकी जानकारी आपको नोटिफिकेशन के मद्यम से मिलती रहे और आपका और हमारा साथ ऐसे ही बना रहे दोस्तों नमस्कार